नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो का टॉपिक जो है वो है क्या क्या कारण है क्या आपके जो पुराने सिक्के और नोट है वो सेल नहीं हो पा रहे हैं, वो बिक नहीं पा रहे हैं। तो पुराने होने से सिक्का कीमती नहीं हो जाता है, सबसे पहले ये चीज़ आप समझिए, क्योंकि पुराने जो सिक्के हैं, अगर आप अभी की बात करें, काफ़ी लोग मेरे पास कमेंट करते हैं, हमारे पास 1970, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ पिचासी के सिक्के हैं, तो वो इतने ज़्यादा तो खैर पुराने नहीं हैं। अगर पुराने के हिसाब से वैल्यू देखें तो कुछ टाइम पहले चलते थे, लेकिन उनमें आपके पास जो है वो रेयर वैरायटी नहीं है। अभी तक जिन भी आप लोगों ने मेरे व्हाट्सएप पर फ़ोटो भेजे हैं सिक्कों की और नोट की, उनमें मुझे कोई इतना ज़्यादा रेयर नहीं मिला है कि वो बिक जाए। सबसे पहले ये समझिए। इंस्टाग्राम पर भी मैं आपके फ़ोटोज़ चेक करता हूँ, मेरे पास आते हैं आपके फ़ोटोज़ वगैरह, लेकिन उसमें कोई रेयर वैरायटी नहीं मिलती है। अब आप सोचते हैं ये बिक क्यों नहीं रहे हैं, तो अगर आप मेरी वीडियोस ध्यान से देखेंगे, अगर मैंने एक रुपये की वीडियो बनाई है, उसका टॉपिक कवर किया है एक रुपये का, तो आप सबसे पहले ये समझने की कोशिश कीजिए क्या उस एक रुपये के बारे में मैं बता क्या रहा हूँ। क्या जो आपके पास एक रुपये का सिक्का है वो उस सिक्के के जैसा है, या जो चीज़ मैं उस सिक्के में बता रहा हूँ, चाहे वो मेटल से रिलेटेड हो या कोई और उसमें चीज़ें हों, क्या वो आपके सिक्के से मैच हो रही है नहीं हो रही है, सबसे पहले ये समझा करें। क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, वो बारीकी नहीं समझते जो मैं बता रहा हूँ, और आप सीधे सीधे मैसेज करने लगते हैं कि मेरे पास भी ये सिक्के अवेलेबल है, मेरे पास भी ये नोट अवेलेबल है। मैंने काफ़ी बार देखा है, मैंने जैसे ब्रिटिश कालीन या मुगल कालीन सिक्कों की वीडियोस बनाई हैं, उसमें मैंने मोस्ट वैल्यूएबल सिक्कों की वीडियोस बनाई हैं जिनकी वैल्यू असल में काफ़ी ज़्यादा है, जिनकी वैल्यू दो ढाई लाख, तीन लाख, पाँच लाख रुपए तक है। तो आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग मुझे मैसेज करने लगते हैं कि मेरे पास ये सिक्के हैं, और हर वीडियोस के नीचे मैं इंस्टाग्राम का लिंक देता हूं, तो वहां पर आप इंस्टाग्राम पे मुझे फ़ोटो भेजते हैं, तो कोई भी वो सिक्का नहीं होता है। तो उनमें से कोई भी वो सिक्का नहीं होता है। तो पुराना होने की वजह से सिक्का ऐसा नहीं है कि रेयर हो जाता है। रेयर होता है क्या बाकी सिक्कों से उसमें क्या चीजें अलग है, वो उसको यूनिक चीज उसको रेयर बनाती है। चाहे वो ब्रिटिश कालीन हो, ब्रिटिश कालीन के जैसे ये वाले सिक्के ले लीजिए, ये बहुत सारे इस तरह के सिक्के बने थे। ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे पास ही है, ये आप लोगों के पास भी होंगे, कलेक्टर्स हैं उनके पास भी ये काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन अगर मान लीजिए उन्नीस सौ के बीस, उन्नीस सौ बीस के सिक्के ही में कुछ अलग वैरायटी मिल जाती है, कुछ ऐसी चीज़ उसमें मिल जाती है जो बाकी के 1920 के सिक्के में नहीं है, तो वो हो जाता है डिफरेंट बाकी से, वो आ जाता है थोड़ा सा रेयर कैटेगरी का, वो बाकी सिक्कों से उसकी प्राइस ज़्यादा होती है। आप लोगों के पास कॉमन सिक्के हैं, चाहे वो पाँच रुपए के हो, चाहे एक रुपए के हो, चाहे मुगल कालीन हो, ब्रिटिश कालीन हो, वो सभी कॉमन सिक्के हैं जो सभी के पास है, तो उनकी प्राइस ज़्यादा नहीं मिल सकती है। अब आप उन सिक्कों को लेकर एग्जीबिशन में भी जाते हो, मुझे काफ़ी लोग मेरे सब्सक्राइबर एग्जीबिशन में मिले हैं, मैंने उनके सिक्के और नोट भी चेक करे थे, तो वो सभी कॉमन है, उनमें कोई भी मुझे ऐसा रेयर नहीं मिला। हाँ, जिनके मुझे रेयर लगे थे वो उनके वहां पर बिक गए थे। अगर वो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं तो नीचे मुझे कमेंट करके बता देना। जो दिल्ली एग्जीबिशन में सब्सक्राइबर्स आए थे जिनके मुझे नोट और सिक्के रेयर लगे, वो मैंने वहां पर बिकवा दिए थे। कलेक्टर्स मेरे वहां पर काफ़ी जानकार थे, तो वो खरीद लेते हैं, रेयर नोट और सिक्के बिक जाते हैं, खरीद लेते हैं, कोई भी रुकते नहीं है वो। क्योंकि एक चीज और समझिए, जो कॉइन्स वगैरह है, नोट वगैरह, ये एक हॉबी है। अब कुछ लोगों ने इस हॉबी को अपना बिजनेस भी बनाया है, जैसे बड़े बड़े ऑक्शन हाउस है, आप देख सकते हैं टोडी वाला, क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी या और भी बहुत सारे ओसवाल कलेक्शन। तो इनके ये स्टार्टिंग में हॉबी था, इस हॉबी को इन्होंने अपने बिजनेस में डेवलप किया है बाद में। तो अब ये बड़े ऑक्शन हाउस है जहाँ पर आप ही के सिक्कों और नोटों की नीलामी होती है जो रेयर कैटेगरी के होते हैं। तो हर सिक्के को और नोट को आप महंगा ना समझे, पुराना होने की वजह से महंगा नहीं होता है। सबसे पहले आप ये समझिए कि आपके सिक्के और नोट में यूनिक चीज क्या है, क्या वो बाकी नोट और सिक्कों से अलग है। अगर वो चीज आपको लगे तो आप मुझे बताइएगा। सबसे बड़ा रीजन ही यही है आपके सिक्के और नोट ना बिकने का, क्योंकि वो रेयर नहीं है, वो कॉमन है। और आप में से काफी ज्यादा लोग हमें बोलते हो क्या आप हमारे नोट और सिक्के नहीं बिकवा रहे हो, क्योंकि कलेक्टर्स भी नहीं खरीदते, उनके पास भी कॉमन सिक्के बहुत ज्यादा है, तो अपने पास इतने सारे सिक्के रखकर क्या करेंगे। कलेक्टर्स भी रेयर सिक्कों का कलेक्शन करना पसंद करते हैं, चाहे वो अपने पर्सनल कलेक्शन के हो या आगे उस सिक्के को बेचकर कुछ प्रॉफिट कमा सके। तो सबसे पहले ये समझिए सिक्के का रेयर होना जरूरी है। कॉमन सिक्के नहीं बिकते हैं क्योंकि वो सभी के पास है। अब जो सिक्के सभी के पास है वो क्यों हजारों लाखों रुपए में बिकेंगे, सबसे पहले ये समझिए। तो ये छोटी सी जानकारी आपको देनी थी आपके नोट और सिक्कों से रिलेटेड, क्या सिर्फ रेयर कैटेगरी के नोट और सिक्के ही बिकते हैं, बाकी जो कॉमन है वो नहीं बिकते हैं। कॉमन नोट सिक्के और क्यों खरीदेगा कोई, चाहे वो कलेक्टर्स हो या किसी को अपने पर्सनल कलेक्शन के लिए चाहिए हो। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी जानकारी, ये छोटा सा टॉपिक आपको अच्छा लगा हो। ये टॉपिक मैंने इसलिए कवर किया क्योंकि मेरे पास काफी ज्यादा कॉमन नोट और सिक्कों के फोटोज आप लोग भेजने लगे हो, जिनके पास मेरा व्हाट्सअप नंबर है या इंस्टाग्राम पर, तो सभी कॉमन भेज रहे हैं। अब वो ये लोग ये चाह रहे हैं कि कॉमन नोट और सिक्के की वैल्यू ज्यादा मिल जाए, तो ऐसा नहीं होता है। कॉमन नोट और सिक्के क्यों खरीदेगा कोई अपने कलेक्शन के लिए, या उससे आगे किसी को क्या प्रॉफिट होगा, क्योंकि वो तो नॉर्मल वैल्यूज का है। तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं खत्म करता हूं दोस्तों। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।